You are more to be real not to be perfect का क्या मतलब होता है, ये आज की इस वीडियो में सीख लेते हैं। You are more to be real not to be perfect का मतलब होता है कि आप परिपूर्ण होने से ज़्यादा वास्तविक बनने वाले हैं या परिपूर्ण बनने से ज़्यादा वास्तविक बनना ज़्यादा सही है। यानी परिपूर्ण का मतलब होता है कि जिसमें कोई कमी ना हो, कोई खामी ना हो, कोई गलती ना हो या जिसमें कोई इम्परफेक्शन ना हो, कोई भी किसी भी तरीके की जो है उसको डर ना हो या कोई भी कमज़ोरी उसमें ना हो, तो ऐसे व्यक्ति को हम एक परफेक्ट कहते हैं। लेकिन परफेक्ट हम सभी जानते हैं कि कोई नहीं होता। हर व्यक्ति की कुछ कमियां होती हैं, कुछ खामियां होती हैं, कुछ उसमें खासियतें होती हैं। तो इसमें यही कहा गया है कि आप वास्तविक बने, आप जैसे हैं, यानी कि आपको आपकी कमियों का भी पता होना चाहिए, आपको आपकी खासियतों का भी पता होना चाहिए और आप उनके साथ ही चलें, यानी कि अपनी कमियों को छुपाने की या परफेक्ट बनने की कोशिश ना करें। आप जैसे हैं वैसे ही जेन्युइनली वैसे ही रहें और वही ज़्यादा बेहतर है। यानी कि the phrase you are more to be real not to be perfect suggests that being authentic, genuine और true to oneself is more important than striving for perfection. यानी कि परफेक्ट बनने की कोशिश करते रहने से बेहतर है कि आप जैसे हैं वैसे बने। It implies that it's better to embrace your flaws, imperfections and vulnerabilities rather than pretending to be flawless or trying to meet unrealistic standards of perfection. यानी कि ये इससे बेहतर है कि आप अपनी कमियों को, अपनी कमज़ोरियों को मान लें, बजाय इसके कि आप इस चीज़ का दिखावा करते रहें कि आप में कोई कमी नहीं है या आप जो परफेक्ट होने के जो वास्तव में हो ही नहीं सकता कोई, वैसे स्टैंडर्ड्स को फॉलो करने की कोशिश करें। This perspective emphasizes the value of authenticity and self-acceptance, recognizing that nobody is perfect and it's okay to be yourself with all your strengths and weaknesses. यानी कि ये प्रोस्पेक्टिव इस बात पर जोर देता है कि आप ऑथेंटिक रहें और अपने आप को स्वीकार करें, दूसरों को भी स्वीकार करें, जैसे आप हैं वैसे ही स्वीकार करें, बजाय इसके कि आप परफेक्ट बनने की कोशिश करें या परफेक्ट बनने का दिखावा करें, क्योंकि परफेक्ट कोई होता नहीं है, ये हम सभी को पता है। तो हमें अपनी स्ट्रेंथ्स का, यानी कि अपनी जो खास बातें हैं, खासियतें हैं उनका, और वीकनेसेस यानी कमज़ोरियों का पता होना चाहिए और उन सबको हमें मान के चलना चाहिए, बजाय इसका कि हम दिखावा करें कि हमें तो कोई कमज़ोरियां हैं ही नहीं।
अब आप ऐसे ही किसी भी वर्ड का मतलब हिंदी और इंग्लिश में यूट्यूब पर सर्च कर सकते हैं, आपको मेरी वीडियो मिल जाएगी जिसमें आप बिना किसी फालतू बकवास के सीधा उस वर्ड का मतलब समझ पाएंगे। तो ऐसी ही वीडियोस को देखते रहने के लिए चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें।